नमस्कार प्रेवजार्थियों मैं हूँ नरेश कुमार भारी राज के कन्या माविदले तारानगर के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है आज हम इस वीडियो में प्राचीन भारतिय राजनितिक विचारक मनु का रज्य का सापतांग शिधानत क्या है और रज्य की उत्पत्ति का उनका देव विशिधानत क्या है यह समझेगे प्राचिन भरतिय राजनितिक परंपरा में राज्य के साथ अंग या साथ तत्व मानें गए तो उसी तरज पर मनु भी राज्य के साथ अंग या साथ तत्व स्विकार करते हैं मनु ने इन साथ अंग या तत्व की जगए प्रकरती सब्द का प्रियोग किया लेकिन परकिर्टी से तात्व परिया उनका तत्व से है तो जो साथ तत्व हैं वो इस प्रकार है स्वामी यानि राजा मंत्री मंत्री परिशद का उलेख हुनों ने किया है राजा को उस मंत्री परिशद की सला के अनुरूप कारे करना होता है पुर यानि दुर्ग पुर्ष से अर्थ है दुर्ग यानि जिसे हम फोर्ड किला ये कहते है तो मनु ने छैत रहे के दुर्ग की कवरनन किया दनवन मही जल वरक्ष मनुश्य दुर्ग और गीरी दुर्ग इनका जब हम आगे वन वाई वन देखेंगे तब इनकी विशेस्टाइन देखेंगे चोथी जो प्रकृति मनु ने बताई वो थी राज्य है यहां राज्य के एक अंग प्रकृति के रूप में राज्य थोड़ तब हम देखेंगे कि कोटिल्य ने भी राज्य के सापतांग सिधानत का ही प्रतिपादन किया तो कोटिल्य जिस चीज को जनपद कहते हैं उसे मनु राज्य कहते हैं और उनका इस इतात प्रिया है वहां की भूमी और जन संख्या को समाहित किये हुए है यह लैंड और पॉ वर दोणनंग है राज्य का राज्य का और किसी वी राज्य के पास कोष प्रियाप्त मात्रा में होना चीरे दंड अर्थात आर्मी दंड का कॉंसेप्ट हम पढ़ चुके हैं मित्र तो किर एक राष्ट्र का राष्ट्र को अपने अस्तित्य के लिए या अपने जिन पूर्ति के लिए उन्हें मित्र भी चाहिए होते हैं यानि राज्य सिर्फ और शिर्फ आंतरिक कंपोजिशन ही उसे राज्य नी बनाता उसे बाई है राज्य से बाहर उसे मित्र भी चाहिए इन साथ अंगों को हम वन-बाई-वन देखते हैं सब्सक्राइब राजा या स्वामी यह सबसे महत्वपूर्ण और्गन है राजा के बिना राज्य की कल्पना ही नहीं के जा सकती राजा को मनु ने आविशक गुण बताए हैं कि इन गुणों से युक्त राजा होना चीए उसकी प्रसास्निक छमता और दाईत्यों के प्रती अटूट निस्टा से युक्त अनेक नेतिक गुणों से युक्त राजा की दालना मनु ने युक्त किया है नेतिक गुणों से युक्त होना चाहिए मनु का राजा है वह धर्म के अधीन है यह हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था कि मनु का राजा धर्म के अधीन है और साथ ही वह धर्म का परवर्तक है धर्म के साथ साथ मनु ने राजा पर एक संस्था गत नियंतरन भी स्थापित किया वह नियंतरन है कि उसे बहुत सारी कारेयों या ऐसे कारेयों की शुची मनुने प्रदान की जो कारे उसे मंत्री प्रिशद की प्रामर्श से करने होते हैं मंत्री प्रिशद के प्रामर्श के आदार पर करने होते हैं तो प्रामर्स देने के लिए उन्होंने एक मंत्री प्रिशद की व्यवस्ता का उलेक किया और मंत्रियों के लिए भी योग गेताएं मनु ने निर्दारित की तीसरा आंग है वो है पूर यानी दुर्ग मनु का मत्र है कि राज्य को पूर्णतिया सुरक्षित होना चीए और सुरक्षित राज्य ही जनता की रक्षा और भर्ण पोशन की उचित वेवस्ता कर सकता है इसे तुनों ने दुर्ग की छैसरेणियों का उले किया दुर्ग की छैसरेणियों में धनवन दुर्ग, मही दुर्ग, जल दुर्ग, वरक्ष दुर्ग, मुनुष्य दुर्ग और गीरी दुर्ग हम इन नामों को समझ चुके हैं इनका डीटेल में आगे हम देखेंगे तो इन जो छो च्य श्रेणियां है दुर्गों की मनु ने किसी भी श्रेणी को ये नहीं का कि दिस इस इस दा बैस्ट और बाकी सब हैं वो प्रयाप्तनी है लेकिन हर दुर्ग श्रेणी की अपनी विशेष्टा है और राज्य को अपन विशेस्ता है वे है राज्य यानि लेंड एंड पोपुलेशन जमीन और जन संख्या से मिलकर ये विशेस्ता बनी हुई है तो राज्य सबकाशी राज्यिक भूमी और निवास करने वाली जनता से यह राज्य का अंग अनिवारे रूप से माना आधुनिक राजनितिक सिधान्त में भी हम जब आप दूसरे पेपर में देखेंगे तो वहां राज्य के अनिवारे चार तत्वों में पोपुलेशन और लेंड का उलेक मिलेगा अगला है कोश कोश से तात्परे है कि राजा के पास इतनी प्रयाप्त मात्रा में धन होना चीए ताकि वै प्रजा की शुरुक्षा और कल्यान के लिए विभीन प्रकार के कारे कर सके शुरुक्षा और कल्यान के विभीन परकार के कारे करने हितू प्रयाप्तू पैसा उसके पास कोश में होना चीए यहां में एक बात धान देने योग्य है कि मनु जब भी बात करते हैं तो मनु का राज्य सिर्फ और सुरुक्षा तक सिमित नहीं है वो शुरुक्षा के साथ साथ उनके जन कल्यान की बात करते हैं जब आप राजनेतिक सिधानत प्रथम पेपर में आप देखेंगे तब आपको यह समझ में आएगा कि मनु का राज्य है वह है लोग कल्यान कारी राज्य है आपने ट्वेल्थ में बढ़ा होगा लोग कल्यान कारी राज्य क्या होते है तो मनु के राज्य के जो संकल्पना है वह है लोग कल्यान कारी राज्य की संकल्पना है अगली जो प्रकृति है वह है दंड दंड स्यास्य है राज्य की रक्षा करने वाली सकती अर्थात सेना तो मनुने सेना के भी अनेक अंग स्विकार किये हैं हस्ती सेना जो एलिफेंट पे होती है रत सेना जो रत का यूज करती है अस्व सेना जो अस्वर परशवार होती है जल सेना और पदाती पदाती अर्थात पैदल जो सेनिक होते हैं तो यहां हम यह देखते हैं कि मनु नो शेना का भी वर्णन करते हैं और राज्य को अपनी रक्षा के लिए विभिन परकार की शेनाओं को रखने का प्रावधान मनु ने किया अगला अंग है मित्र अंतरास्टी राजनित्य में राज्य के ऐसे पडोशी या दुरस्त पडोशियों के साथ ऐसे समंद हों कि उनसे राज्य रक्षा के साथ-साथ-साथ अन्य उदेशों की पूर्ति करस के तो मैत्री पुर्ण समंद भी राज्य के लिए आवशक है राज्ये मेत्रिपूर्ण संबंद राज्ये के लिए आउश्य के अर्थात राज्ये निर्वात में नहीं रह सकता उसका अन्यों के साथ संबंद जरूरी है यह उसकी साथ जो प्रकृति है उनका वर्णन हमने देखा इन साथ प्रकृतियों के साथ साथ यह भी बताया कि यह जो प्रकृतियां हैं यह सभी आउश्यक हैं कोई प्रकृति के अबाव में राज्ये पूरुन नहीं हो सकता सभी प्रकृतियां आउश्यक हैं और सभी प्रकृतियां एक दूसरे पर निर्बर हैं लेकिन इसके बावजूद इनका इनका जो इंपोर्टेंस है उनका क्रम है तो आमने जिस क्रम में इनको पड़ा है वही इनके महता का क्रम है यहीं सबसे जादा महतुपृण क्या है राजा है दो नमर पर मंत्री है तीर नमर पर पूर यानि दूर्ग है चार नमर पर राज्य है पांच नमर पर कोश और शे पर दंड और साथ पर मित्र सभी आउश्यक है सभी एक दूसरे पर निर्बर हैं लेकिन इसके बाव जुद मनु एक विशिष्ट बात स्विकार करते हैं कि प्रतेख प्रकार की प्रकरती एक विशिष्ट कार्ये के लिए जैसे आर्मी रक्षा के लिए है तो जब कोई प्रकरती उस काम से संबंदित है तो उस काम के संदर्ब में वही जरेश्टत है थेंक्यू थेंक्यू सो मच